बिहार के यात्रियों के लिए तीन बड़ा तोहफा और इस वीडियो अपडेट में हम बात करेंगे लेटेस्ट जानकारी के बारे में। उससे पहले हमारे चैनल को नहीं किए हैं सब्सक्राइब तो कर लें सब्सक्राइब। दरअसल रेल मंत्रालय की ओर से पैसेंजरों की सुविधाओं का विशेष ख्याल रखा गया है और इसी दौरान समस्तीपुर रेल मंडल के तीन बड़े रेलवे स्टेशन को विश्व स्तरीय यानी कि वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी के अनुरूप विकसित किया जाना है, जिसमें कि समस्तीपुर रेल मंडल के समस्तीपुर, सहरसा, जयनगर, रक्सौल, सगौली सहित अन्य पंद्रह रेलवे स्टेशन को एक्सटेंशन किया जाना है, जिसके लिए डीपीआर तैयार करके रेलवे बोर्ड को प्रस्ताव भेज दिया गया है। मिली जानकारी के अनुसार रेलवे द्वारा पैसेंजरों की यात्रा को बेहतर बनाने के लिए कई प्रयास किए जा रहे हैं और इसी कड़ी में अब पंद्रह मुख्य रेलवे स्टेशन को अमृत भारत रेलवे स्टेशन योजना के तहत विकसित किया जाएगा। इसके अंतर्गत पुनर्विकास योजना से कुछ महत्वपूर्ण रेलवे स्टेशन को विश्व स्तरीय बनाया जाएगा और ये समस्तीपुर रेल मंडल के रेलवे स्टेशन में शामिल रहेंगे, जिसमें कि दरभंगा, बापूधाम मोतिहारी, सीतामढ़ी जंक्शन के अलावे अन्य रूट की कई स्टेशन शामिल रहेगी। रेलवे ने इसको लेकर तैयारियां अभी से ही शुरू कर दी है। आपको बता दें कि रेल मंत्रालय प्रत्येक दिन पैसेंजरों की सुविधाओं का ख्याल रखती है और ऐसे में नई नई योजना भी लगातार बनाते रहती है, जिसकी जानकारी हमारा चैनल आपको लगातार देने का प्रयास करता है। उसी कड़ी में समस्तीपुर रेल मंडल के तीन रेलवे स्टेशन को वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी और पंद्रह अन्य रेलवे स्टेशन को आधुनिक रूप से विकसित करने का फैसला लिया गया है। रेल मंडल के दरभंगा, बापूधाम मोतिहारी और सीतामढ़ी रेलवे स्टेशन को भी वर्ल्ड क्लास फैसिलिटी से लैस किया जाएगा। रेल यात्रियों को इन रेलवे स्टेशन पर एयरपोर्ट जैसी सुविधाएं मिल सकेगी और इसकी योजना बनाई गई है। पुनर्विकास योजना के तहत इन रेलवे स्टेशन का कायाकल्प हो पाएगा और इसको लेकर रेलवे ने सारी तैयारियां पूरी कर ली है। दरभंगा, बापूधाम मोतिहारी और सीतामढ़ी रेलवे स्टेशन के भवन को ग्रीन बिल्डिंग का रूप दिया जाएगा। इसके अलावा एस्केलेटर एवं लिफ्ट की सुविधा भी दी जानी है। फूड प्लाजा, लॉन्ज, मॉल के अलावे कार पार्किंग को भी अत्याधुनिक बनाया जाएगा। इसके साथ ही अन्य लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें। यह वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताएं।